नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे खबरों की। भारत सरकार ने गणतंत्र दिवस समारोह को लेकर इस साल दो महत्वपूर्ण बदलाव किए हैं। दरअसल गणतंत्र दिवस समारोह अब हर साल 24 जनवरी के बजाय 23 जनवरी से शुरू होगा। 23 जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती होती है। इसके अलावा अब इस समारोह को आज से 30 जनवरी तक आयोजित किया जाएगा, जिसमें मुख्य समारोह 26 जनवरी से शुरू होगा। वहीं कार्यक्रम में होने वाला फ्लाई पोस्ट 10 बजे के स्थान पर साढ़े दस बजे शुरू किया जाएगा। परेड के समय में बदलाव की मुख्य वजह विजिबिलिटी में सुधार बताई जा रही है। समारोह 23 जनवरी यानी कि आज से नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती के अवसर पर शुरू किया जाएगा। इसका समापन 30 जनवरी को शहीद दिवस के उपलक्ष्य में होगा। राष्ट्रीय राजधानी के राजपथ पर गणतंत्र दिवस समारोह में करीब 1000 ड्रोन, 75 सैन्य विमान और 12 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों और 9 मंत्रालयों की झांकियां शामिल होंगी। इसके अलावा गणतंत्र दिवस परेड में आने वाले दर्शकों की संख्या में काफी कमी आई है। पिछले साल जब पहली बार कोविड 19 लहर कम हो रही थी, तब लगभग 25,000 विजिटर्स को अनुमति दी गई थी। इस साल संख्या में 5,000 से 8,000 के बीच काफी कमी की गई है और अभी भी काम किया जा रहा है, क्योंकि कोविड 19 मामलों में काफी वृद्धि हुई है। दिल्ली में आज 73वें गणतंत्र दिवस परेड की फुल ड्रेस रिहर्सल है। इस दौरान गणमान्य व्यक्तियों के अलावा पूरी परेड ठीक वैसे ही दिखाई पड़ेगी जैसी 26 जनवरी को होगी। सेना की मार्चिंग टुकड़ियों से लेकर टैंक, तोप, बैंड तक हिस्सा लेंगे। वायुसेना का फ्लाई पोस्ट भी होगा। देश में जानलेवा कोरोना वायरस महामारी के मामले कल की तुलना में आज घटे हैं। देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना वायरस के 3,33,000 से ज्यादा मामले सामने आए। 525 लोगों की जान चली गई। देश में दैनिक पॉजिटिविटी रेट अब सत्रह दशमलव सात आठ फीसद है। बड़ी बात यह है कि देश में आज कल से 4,171 कम मामले आए हैं। कल कोरोना वायरस के 3,37,000 से ज्यादा मामले सामने आए थे। तो देश में कोरोना की ताजा स्थिति क्या है, आपको बता रहे हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी किए गए आंकड़ों के मुताबिक देश में अब एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर इक्कीस लाख पिचासी हजार से ज्यादा है। वहीं इस महामारी से जान गंवाने वालों की संख्या 4,000 से ज्यादा है। आंकड़ों के मुताबिक कल 2,59,000 से ज्यादा लोग ठीक हुए, जिसके बाद अभी तक तीन करोड़ पैंसठ लाख साठ हजार छह सौ पचास लोग संक्रमण मुक्त हो चुके हैं। जनवरी के महीने में हर पल बदलते मौसम से जनजीवन अस्त व्यस्त होने लगा है। मैदानी इलाकों में बारिश और पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी से ठिठुरन और बढ़ गई है। दिल्ली एनसीआर में रात से बारिश हो रही है, जिसके बाद जनवरी महीने में बारिश ने पिछले 32 सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया। वहीं पहाड़ों में हुई बर्फबारी से भी मैदानी इलाकों में ठंड का प्रकोप बढ़ गया है। तो मौसम का ताजा हाल क्या है, आपको बता रहे हैं। दिल्ली एनसीआर में आज रात हुई बारिश से जनवरी महीने में बारिश का पिछले 32 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया। पहाड़ों में हुई बर्फबारी ने मैदानी इलाकों में ठंड का प्रकोप बढ़ा दिया है। कल शाम से ही दिल्ली में रुक रुक कर हल्की से मध्यम बारिश होती रही, जिससे दिल्ली वालों को काफी मुसीबतों का सामना भी करना पड़ा। वहीं मौसम विभाग ने अगले दो दिनों तक दिल्ली एनसीआर समेत पूरे उत्तर भारत में बारिश की संभावना जताई है।
मौसम विभाग का अनुमान है कि दिल्ली में आने वाले दो दिनों में लगातार मध्यम से न्यूनतम बारिश होती रहेगी। गौरतलब है कि देर शाम मौसम ने करवट ली और दिल्ली एनसीआर के अन्य इलाकों में तेज बारिश ने दस्तक दी। बलिया में समाजवादी पार्टी के पूर्व मंत्री नारद राय ने 2017 के विधानसभा चुनाव में सपा की हार का जिम्मेदार ओम प्रकाश राजभर और शिवपाल सिंह यादव को ठहराया और कहा कि पिछले चुनाव में सपा के साथ ओम प्रकाश राजभर, शिवपाल सिंह यादव, स्वामी प्रसाद मौर्य नहीं थे। सपा के साथ इसलिए हारे चुनाव, इस बार ये लोग हमारे साथ हैं, इसलिए हम 400 सीट हासिल करेंगे। पिछले चुनाव में सपा के विकास पर फरेब पड़ गया भारी।
बंधी बनाई बात बोल दी कि पिछले चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के झूठ फरेब के बहकावे में जनता आ गई, विकास को भुला देने का काम किया और भारतीय जनता पार्टी के झूठ पर भरोसा करने का काम किया। उस झूठ को के बल पर सरकार बनाई। ये आपकी बात भी सही है कि इस बार हमारे साथ ओम प्रकाश राजभर जी हैं, इस बार हमारे पास स्वामी प्रसाद मौर्य जी हैं, इस बार दारा सिंह चौहान जी हैं, इस बार हमारे साथ कृष्णा पटेल जी हैं, इस बार हमारे साथ शिवपाल जी हैं, इस बार हमारे पास केशव दास मौर्य हैं। ये तमाम ताकतें जो पिछली बार भाजपा के साथ थी, वो भाजपा को तिलांजलि देने के लिए तैयार है।
बलरामपुर में राजपुताना राइफल्स में तैनात एक जवान का वीडियो वायरल हो रहा है। इस वीडियो में जवान बलरामपुर जिले की सादुल्ला नगर थाने की पुलिस पर बड़ा आरोप लगाते हुए कह रहा है कि उसे जबरन उठाकर थाने ले जाया गया, उसके साथ बंदूक की बटों से मारपिटाई की गई। उसका आरोप है कि उसके भाई और एक दुकानदार के बीच विवाद हो गया था, जिसके बीच बचाव के लिए वो दुकान पर गया, लेकिन पुलिस ने उसे ही जबरन थाने ले आए और जमकर उसके साथ मारपीट की है, अभद्रता की है।
आज श्री अतुल कुमार यादव जी द्वारा एक ट्वीट द्वारा मैसेज प्रसारित किया गया है जिसमें उनके द्वारा थाना सादुल्ला नगर पुलिस के ऊपर फौजी श्री राजकिशोर सिंह सनाप राधेश्याम सिंह आर ओ पांडेपुरवा के साथ अभद्र व्यवहार व मारपीट करने की बात को बताया गया है। इस संबंध में विस्तृत जानकारी की गई तो प्रकरण इस प्रकार पाया गया। दिनांक उन्नीस एक दो हज़ार बाईस को दिन में राजकिशोर फौजी के भाई हैप्पी सिंह अपने कुछ साथियों के साथ बियर की दुकान पर बियर पी रहे थे। पैसे की लेन देन को लेकर के दुकानदार से उनकी कुछ कहासुनी हुई और इस कहासुनी के उपरांत हैप्पी सिंह द्वारा दुकानदार के साथ मारपीट की गई, गाली गलौज की गई, उसकी दुकान में तोड़फोड़ की गई।
जय हिंद, जय भारत। प्रिय देशवासियों, मेरा आपसे हाथ जोड़ के निवेदन है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा के लोगों तक पहुंचाओ। मेरा नाम राजकिशोर सिंह, मैं एक सेना का जवान हूँ, राजपुताना राइफल्स में तैनात हूँ इस समय दिल्ली में। मैं तीस दिन की छुट्टी लेकर, जो कि मेरी इस लीव सर्टिफिकेट में दर्शाई गई है। कल मेरे छोटे भाई और एक दुकानदार के साथ गाली गलौज हो गया। फिर मेरे को जब पता चला, फिर मैं वहाँ पे बीच बचाव करने के लिए गया कि हाँ मेरा घर का है तो वहाँ जाऊँ, क्या हो गया, जब सुनाई पड़ा।
चंदौली के अलीनगर थाना क्षेत्र के वार्ड नंबर 16 जीटी रोड पर एक पेट्रोल पंप के शौचालय में संदिग्ध परिस्थितियों में फांसी लगाकर युवक की मौत होने से आक्रोशित लोगों ने मुगलसराय पचफेड़वा जीटी रोड पर जाम लगा दिया। अलीनगर मुगल चौकी वार्ड नंबर 9 निवासी मुकुटधारी उर्फ ढिल्लू चौहान 35 साल जिसकी उम्र बताई जा रही है, शुक्रवार के देर शाम घर से निकला। शनिवार की सुबह चार बजे अपनी मां शांति देवी से फोन पर बात की। उसने कहा कि मैं इलाहाबाद जा रहा हूं, दो दिन में आ जाऊंगा। लेकिन लगभग सात बजे अलीनगर जीटी रोड पर एक पेट्रोल पंप के शौचालय में संदिग्ध परिस्थितियों में उसका शव फांसी के फंदे पर लटका मिला। बताया जा रहा है कि एक युवक वहां पहुंचा था, उसने देख लिया। ये दृश्य देख इसकी सूचना पेट्रोल पंप मालिक के साथ पुलिस को दी गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है। लेकिन इससे आक्रोशित लोगों ने पेट्रोल पंप पर तोड़फोड़ के साथ मुगलसराय पचफेड़वा मार्ग को पूरी तरह से जाम कर दिया।
पेट्रोल पंप पे यहाँ पे एक डेड बॉडी मिली थी। ऐसा था कि मतलब परिवार वालों का उनका कहना है कि ये हत्या हुई होगी, लेकिन अभी कुछ ऐसा क्लियर नहीं है। अब जब पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आ जाए तो उसके बाद ही क्लियर हो पाएगा। और परिवार के लोग और भी और भी जो है यहाँ पे लोग जो है चक्का जाम कर दिए थे, तो अभी समझा बुझा के जो है सड़क के यातायात जो है चालू करवा दिया गया है ताकि जाम वाली स्थिति ना उत्पन्न हो पाए।
गोरखपुर सदर सीट पर सीएम योगी के चुनाव लड़ने से जनता में खुशी की लहर है। जनता का मानना है कि गोरखपुर में जो आधे अधूरे विकास कार्यों को सीएम योगी के दोबारा मुख्यमंत्री बनने से गति मिलेगी और गोरखपुर समेत पूर्वांचल के विकास को और तेज गति से बढ़ाया जाएगा। गोरखपुर की आवाम से बात की हमारे सहयोगी हेमंत सिंह ने, सुनिए।
सीएम योगी आदित्यनाथ के गढ़ में आज गोरखपुर News World India की टीम मौजूद है और यहाँ जानने की कोशिश करेगी कि योगी जी को जो भारतीय जनता पार्टी ने यहाँ विधानसभा से प्रत्याशी उतारा है, उसका कितना इम्पैक्ट दिख रहा है टिकट बंटवारे को लेकर और यहाँ गोरखपुर की जनता सीएम योगी के जो पिछले कार्यकाल हैं उनको किस नज़र से देखती है और प्रत्याशी के रूप में कितनी बड़ी चुनौती यहाँ की जनता समझती है।
तो सीधा हमारे साथ यहाँ की आवाम है, दिखाना चाहेंगे गोरखपुर की ये आवाम है और इन्हीं से जानने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आर सी चौधरी जो कृषि वैज्ञानिक हैं और सामाजिक उत्थान की बात भी वो लगातार अपने जीवन में करते रहे हैं और किसानों को आर्थिक रूप से समृद्ध बनाने की एक पुरजोर जो है उनकी कोशिश जो रही है उसमें उनका एक बड़ा योगदान इस गोरखपुर क्षेत्र में माना जाता है। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है News World India में।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
क्या मानते हैं कि ये इस तरह से जो योगी जी को यहाँ गोरखपुर से विधानसभा का टिकट मिला है, यहाँ की जनता, आप लोग क्या मानते हैं?
पहली बात तो हम ये बता दें कि शुरू में सुनते थे कि वो अयोध्या से चुनाव लड़ेंगे तो हम लोग दुखी हो रहे थे। सच बात यह है कि आखिर गोरखपुर छोड़ के क्यों भाग रहे हैं, क्यों अयोध्या जा रहे हैं, कोई कारण समझ में नहीं आता था। दूसरी चीज़ ये थी कि इतना ज़्यादा काम गोरखपुर में शुरू किया गया है, चाहे वो सड़कों का हो, चाहे वो ड्रेन का हो, चाहे वो बिजली का हो, ये काम अभी आधे भी पूरे नहीं हो पाए हैं। तो डर ये लगता था कि दूसरा व्यक्ति कैसा आवे या दूसरी पार्टी कैसी आवे, ये काम आधे सब रुक रुक जाएंगे। और गोरखपुर इस समय अगर ये काम पूरा हो जाएगा तो एक समझिए इसका नाम भी हो सकता बदलना पड़े कि गोरखपुर की जगह नवीन गोरखपुर या नया गोरखपुर करके, इतना बदलाव इसमें आया हुआ है। तो ये सारी चीज़ें बीच रुक जाती, इसलिए तकलीफ़ हो रही थी। तो हम आपकी बात का जवाब जो है दूसरी तरफ से यही देना चाहेंगे कि बड़ी खुशी है कि वो उन्होंने तय किया या पार्टी ने तय किया कि वो गोरखपुर से चुनाव लड़ें, तो उनका बहुत बहुत स्वागत है और हम लोग इस बात के लिए बड़े सक्षम हैं, बड़े खुश हैं कि ये गोरखपुर का जो आगे का नक्शा है वो पूरा होगा। तो बड़ी खुशी की बात है कि वो पुनः यहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं।
अब हम बात कर लेते हैं यहाँ की जनता जो मान रही है कि गोरखपुर के लिए सीएम योगी आदित्यनाथ अति आवश्यक हैं कि यहाँ के विकास हो या डेवलपमेंट जो गोरखपुर का है उसमें कोई बाधा न पड़े, तो दोबारा एक बार उनको फिर जो है उत्तर प्रदेश की कमान सौंपनी चाहिए। अब बात करेंगे महिलाओं की, आप क्या मानती हो कि कितना ज़रूरी है सीएम योगी आदित्यनाथ, कितने उपयोगी हैं गोरखपुर के लिए?
अभी तक आप अगर गोरखपुर में दंगों का रेट या यूपी में ही कहीं दंगों का रेट देखेंगे तो बहुत कम हुआ है। इसका कारण सिर्फ योगी जी हैं, उनके बदौलत ही आज दंगों का रेट इतना कम हुआ है। महिलाओं के साथ छेड़खान बहुत कम हुई है।
तो क्या मानती हैं कि जिस तरह से दंगों का रेट कम, दंगों में गिरावट देखने को यूपी में मिली है, इस वजह से क्राइम या कानून व्यवस्था के मद्देनज़र योगी जी उपयोगी हैं, तो वो उसका श्रेय दे रही हैं, तो महंगाई का श्रेय किसको देंगी?
जाहिर सी बात है, सारा काम अगर वो कर रहे हैं तो ये भी उन्हीं को दिया जाएगा।
क्या मानते हैं महंगाई का मुद्दा क्या गोरखपुर के चुनाव पर कोई असर डाल पाएगा?
हाँ, महंगाई का मुद्दा तो ज़रूर उठेगा चुनाव में, क्योंकि महंगाई एक इस टाइम पर ज़रूरी है। इस टाइम पर अगर इतना महंगाई रहेगा तो वोट इंसान हमेशा ये सोच कर देगा कि कौन थोड़ा इसमें कमी करेगा।
तो महंगाई का मुद्दा भी जो है गोरखपुर के लोगों के जहन में है और महंगाई का मुद्दा भी जो है उभर कर इस चुन, विधानसभा चुनाव में आएगा। आप क्या मानते हैं कि योगी आदित्यनाथ गोरखपुर के लिए कितने उपयोगी?
नहीं, योगी आदित्यनाथ जी जो है वो गोरखपुर के लिए तो उपयोगी है ही हैं और निश्चित रूप से उपयोगी रहेंगे। और अभी हम चाहेंगे कि उनके पुनः एक बार उनको और मौका यहाँ दिया जाए, क्योंकि यहाँ के विकास तो वाकई में जिस तरीके से हुआ है वो निश्चित रूप से जो है उसमें बाधा न हो, इसलिए इस उद्देश्य के साथ जो है अभी उनको एक बार यहाँ से पुनः जो है जीतना चाहिए और हम लोग पूरी तरीके से इनको सहयोग करेंगे कि इनको जिताने में कि गोरखपुर से वो पुनः एक बार जीते। और साथ ही वाकई में वो काम भी इस तरीके से कर रहे हैं। अगर बड़े परिप्रेक्ष्य में देखें तो गोरखपुर क्या बाकी ज़िलों में भी जो है वो एक बेहतर काम कर रहे हैं, चाहे सड़कों की बात हो, चाहे बिजली की बात हो, चाहे अन्य महंगाई का जो आपने बात उठा रहा था, वो महंगाई सिर्फ गोरखपुर के लिए नहीं है, वो इस तरीके से परिस्थितियां ही जो है बन गई है, चाहे वो कोरोना को लेकर के, चाहे अन्य मुद्दों को लेकर के, इसलिए महंगाई पर निश्चित रूप से जो है असर पड़ा है। तो महंगाई एक है मुद्दा, लेकिन यह ज़रूरी नहीं है कि महंगाई धीरे धीरे जो है जिस तरीके से किसानों के यहाँ जो है उत्पादन जो है बढ़ेगा तो निश्चित रूप से महंगाई में भी चीज़ें कोई कमी आएगी। हाँ, वर्तमान में दिख जरूर रहा है महंगाई, लेकिन यह है कि विकास का जब काम हो रहा है तो निश्चित रूप से महंगाई का प्रभाव ही जो है आम जनता को कहीं न कहीं झेलनी पड़ेगी।
तो महंगाई का मुद्दा कुल मिला जुला कर इस नगण्य माना जा रहा है गोरखपुर शहर में, जहां पर सीएम योगी आदित्यनाथ खुद विधानसभा का चुनाव लड़ने जा रहे हैं और विकास की जो रफ्तार है उसके मद्देनज़र यहाँ की जनता जो है वोट करेगी। आ, आपका क्या नाम है?
मेरा नाम अशोक कुमार श्रीवास्तव है।
अशोक जी, आपसे जानना चाहते हैं कि योगी जी गोरखपुर के लिए कितने उपयोगी हैं और कौन-कौन से मुद्दे इस विधानसभा इस बार इस विधानसभा चुनाव में गोरखपुर में देखने को मिलेंगे?
देखिए, योगी जी केवल गोरखपुर ज़िले के लिए नहीं महत्वपूर्ण हैं, योगी जी पूरे भारतवर्ष के लिए महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि हमारी उम्र पचास साल की है। पचास साल में मुझे जो राजनीतिक अनुभव मिला है उसमें स्पष्ट रूप से दिखा है कि योगी जी का जो शासन है, जो प्रोटोकॉल है, जो नियम है, जो कायदे हैं, वो सबके लिए समान है।
ये सरकार की जनहितकारी योजनाएं हैं, उज्ज्वला योजना या प्रधानमंत्री आवास योजना, उसको लेकर भी कुछ इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है कि लोगों के अंदर भारतीय जनता पार्टी के तरफ रुझान देखने को मिल रहा है। आप डॉक्टर साहब क्या मानते हैं कि ओवरऑल जो सरकारी योजनाएं थी भारत सरकार या उत्तर प्रदेश की सरकार की, वो धरातल पर कितनी पहुंची हैं?
जो भारत सरकार की योजनाएं धरातल पर तो पहुंची हैं। अब हम आपको बहुत पुरानी बात बताते हैं। राजीव गांधी जब प्राइम मिनिस्टर थे तो कहते थे अगर दिल्ली से एक रुपया चलता है तो यहाँ पे चवन्नी बड़ी मुश्किल से धरातल पर पहुँचता है। बात समझ रहे हैं कि एक रुपया में चौथाई पच्चीस प्रतिशत जो है धरातल पर मुश्किल से पहुंचता था, और अब अगर एक रुपया में नब्बे प्रतिशत पहुंच रहा है तो मैं तो ये कहूँगा कि बहुत बड़ी उपलब्धि है। जो बीच में तमाम बिचौलिए खाते थे, चाहे वो नेता हो, चाहे वो ठेकेदार हो, चाहे वो सरकारी अफसर हो, उनका खाना बंद तो हम नहीं कह सकते कि बंद हुआ है, लेकिन बहुत ही कम हुआ है। तो सौ रुपया में जो है नब्बे पैसा कम से कम, हमने नब्बे रुपया कम से कम ये धरातल पर पहुंच रहा है। तो ये चीज़ तो बहुत अच्छी हुई है, ये, ये सरकार की बहुत बड़ी उपलब्धि है। जी हाँ। और तमाम जो समस्याएं थी ना यहाँ पूरब की, गोरखपुर की ही, उस समस्याओं में हमने देखा इंसेफ्लाइटिस है जापानी, कितने लोग दिमागी फीवर से बच्चे मरते थे। अब कोई नाम लिया अखबार में तो हमने एक दिन भी नहीं पढ़ा कि इंसेफ्लाइटिस इतने बच्चे मर गए, किसकी देन है? एक साल में सरकार ने यहाँ यहाँ कंट्रोल किया है। तो ये उपलब्धि तो बहुत है, उपलब्धि हम बहुत ज़्यादा नहीं गिराना चाहते। बिजली चौबीस घंटे आ रही है, कहाँ हमारा ही जनरेटर चलता था, हमेशा आवाज़ पूरे मोहल्ले में होती थी, और अब जन जनरेटर तो कभी-कभी चलता है, कभी-कभी चलता है। आजकल जब जब कि एक खंभे वगैरह उजाड़ के किनारे किए जा रहे हैं तो उसके नाते थोड़ा बाधित होती है बिजली, अन्यथा चौबीस घंटे बिजली है। तो जितना भी कहा जाए, जितना बखा, और जिसको कहते हैं ना गुंडागर्दी, तो ये जो गुंडे जो अब जेल में हैं, सुना है कि अब दूसरी पार्टियां उनको टिकट दे रही हैं, तो जेल में रहते रहते गुंडे लड़ गए, लेकिन वो गुंडे को किसने जेल में डाला?
तो जो विपक्षी पार्टियां वो भी तो गुंडागर्दी का बीजेपी पे आरोप लगा रही हैं, जैसे वो आपके गृह राज्य मंत्री हैं टेनी जी,
सरकार ने डाला। अब वो तो देखिए, अगर दाल में नमक की तरह है, लेकिन नमक
क्या मानते हैं कि बीजेपी में गुंडे हैं ना?
बिल्कुल है, बिल्कुल हर पार्टी में गुंडे हैं, लेकिन सवाल है कि कितने हैं। किसी में एक प्रतिशत है, किसी में निन्यानवे प्रतिशत है। तो हम तो एक प्रतिशत वाले गुंडे वाले को पसंद करेंगे बनस्पत के निन्यानवे परसेंट गुंडे वाले हैं। जी।
तो ये पब्लिक का ओपिनियन है। गोरखपुर की जनता जो है उनका साफ तौर पे मानना है कि जो सरकार की योजनाएं हैं, मूलभूत सुविधाएं हैं, वो धरातल तक पहुंची हैं और शायद यही वजह है कि गोरखपुर के लोग एक बार फिर सीएम योगी आदित्यनाथ को मुख्यमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं। कैमरा पर्सन मोहम्मद हुसैन के साथ अशोक कुमार, के साथ Hemant Singh, news world India, Gorakhpur.
Hamirpur की राठ विधानसभा दो सौ उनतीस सीट पर एक बार फिर भाजपा की कार्यकारिणी ने वर्तमान विधायक मनीषा अनुरागी पर मुहर लगा दी है। मनीषा अनुरागी एक बार फिर राठ विधानसभा से प्रत्याशी के रूप में अपने चुनावी भ्रमण पर निकल पड़ी हैं। उन्होंने अपने चुनावी सफर का आगाज स्वामी ब्रह्मानंद जी की समाधि से शुरू किया। उन्हें इस दौरान पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि इस बार उनका चुनाव मुद्दा शिक्षा, स्वास्थ्य पर ज्यादा फोकस्ड है।
पिछली बार जब 2017 में जब भारतीय जनता पार्टी ने मुझ पर विश्वास जता करके इस विधानसभा, राठ विधानसभा क्षेत्र से प्रत्याशी बना करके जब मैं उतरी थी तो यहाँ के स्वामी जी का आशीर्वाद लेकर के और यहाँ के जितने भी हमारे महापुरुष हैं, स्वामी परमानंद जी महाराज जी, दीवान शत्रुघ्न सिंह जी, श्रीपद सहाय रावत जी, सबका आशीर्वाद लेकर के ही इस चुनावी रण में हम सब उतरे थे और बहुत अच्छे मतों के साथ यहाँ से जीत करके मैं विधानसभा पहुँची थी। और मुझे पूरा विश्वास है कि दोबारा भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व ने मुझे इस विधानसभा क्षेत्र से दोबारा प्रत्याशी बनाया है। ये सबका आशीर्वाद है। हमारे सभी संगठन के सभी शीर्ष नेतृत्व का बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ, बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूँ। और जो विश्वास उन्होंने मुझ पर जताया है उस विश्वास पर मैं खरी उतरूंगी और एक बार फिर से सभी के सहयोग से, जनता जनार्दन के आशीर्वाद से, संगठन के सभी हमारे पदाधिकारी, बूथ अध्यक्ष से लेके मंडल अध्यक्ष, जिला अध्यक्ष से लेके सभी पदाधिकारी, जिले के प्रभारी, विधानसभा के प्रभारी, सभी लोगों का सहयोग और सबके आशीर्वाद से एक बार फिर से हम लोग इस, मैं इस विधानसभा क्षेत्र से मुझे पूर्ण विश्वास है कि फिर से हम सब लोग उस विधानसभा तक पहुंचेंगे।
और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।